Hello friends, welcome to Divine Institute, this is Harish Sharma, आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं, उसका नेम है The Bridge Builder, Bridge Builder का मतलब होता है, Bridge को बनाने वाला, Pull को बनाने वाला, इसको लिखा है, Will Allen Drumgul ने, friends, इनका जन्म 1860 में हुआ था, Murpreesboro Tenses में, ये जग्य यूएसे में है, और शी हैड डाइड इन 1934, शी रोट आवर 7500 पोयम्स, 5000 एसेज और पब्लिष्ट 13 बुक्स, तो इन्होंने बहुत अधिक लिखा हैं, friends, 7500 से ज़्यादा इन्होंने कविताएं लिखी हैं, 5000 से ज़्यादा इन्होंने निभन लिखे हैं, और इनकी 13 पुस्तकें प्रकाशित हुई हैं, friends, हम सोच सकते हैं, कि इन्होंने अपने जीवन का कितना सारा समय जो हैं, लिखने में लगाया होगा, और इतना easy नहीं होता इतना सारा लिखना, क्योंकि अलग-अलग topic होते हैं, अलग-अलग विशे होते हैं, और इनकी सबसे ज़्यादा विखने वाली जो पुस्तक थी, वो 1911 में आई थी, जिसका टाइटल था, The Island of the Beautiful, हर पोयम, The Bridge Builder, is often reprinted, and remains quite popular, तो जिस पोयम को हम पढ़ रहे हैं, वो कई बार reprinted हुई है, और वो हमेशा ही इतनी प्रापूलर रही है, इतनी प्रसिद रही है, इत कंटेंट्स तू बी कोटेट फ्रिक्वेंटली, युज्वेली, इन अ रिलिजियस, और इन मॉरल कंटेक्स, तो इसके अंदर जो फ्रिक्वेंटली यहाँ पे कोटेट किया गया है, अंदेज देती है, इस पोयम के अंदर बताया जाता है, बहुत अच्छी, बहुती सुन्दर बहुत अच्छी पोयम है, इसके अंदर एक बुजरग व्यक्ति होते हैं, और वो अपने रास्ते पर जब जा रहे होते हैं, तो अचानक उस पे एक गड़ा आता है, गहरा गड़ा, और वो उसको पार कर लेते हैं, अपने अनुभव के कारण, बहुत बड़ा और गहरा गड़ा होता है, लेकिन वो उनको अपने अनुभव के कारण पार कर लेते हैं, लेकिन जब वो देखते हैं, कि पीछे उनके एक युवा आ रहा है जो कि अभी बहुत युवा है उसको अनुभव नहीं है तो शायद उसको वो उसमें गिड सकता है उसको भारी नुकसान हो सकता है तो रुख जाते हैं और वहाँ पे उस गड़े को वो वहाँ पे ब्रीज बनाना शुरू कर देते हैं ता उसकी लिए केर की उसका ध्यान दिया ताकि वो गिरे नहीं तो समाज में जो कवीतरी है उनूने यह पर यह मेसेज्ज दिया है कि आज की दुनिया में यह उस समय इतने सालों पहले उनूनोंने इस पोयम को लिखा था आज भी वो उतना ही सारता कि कि आज जो दुनिया में जो स्वार्थी लोग हैं स्वार्थी लोगों से दुनिया भरी पड़िये और आज इस समय में ऐसे जो दूसरों के बारे में सोचने वाले लोगों की और ऐसे जो ओल्ड मेन हैं ऐसे लोगों की बहुत ही आवशक हैं दुनिया के अंदर तो एक जो बुजूर्ग व्यक्ति हैं वो हाइवे पे जा रहे होते हैं अकेले और इवनिंग हो जाती है शाम हो जाती है शाम जो है ठंडी और ग्रे होती है अक्सर जो शाम होती है उसका यहां पर वर्णन किया है तो वहाँ पर एक कौजम यहने वो जो गड़ा है गहरा खाई यह गड़ा उसको हम बोल सकते हैं वो वास्ट होती है डीप होती है और वाइड होती है तो बहुत फेली हुई गहरी और चोड़ी होती है वो खाई वहाँ पर आ जाती है उनके रास्ते में थ्रू विच्वाथ फॉलोविंग ए सुलेंट टाइड और वो बहु ही होती है सुलेंड मितलब होता है जो एकदम चिड़ा देने वाली बद्दा लगने वाला तो अचानक उनके रास्ते में आता है तो वो उनको इस तरह से लगता है तो जो बुजुर्ग व्यक्ती होते हैं वो उसको उस धीमी रोशनी में शाम की उस हलकी सी लाइट में उसको पार कर लेते हैं उस खाई को और वो उनको कोई नुकसान नहीं पहुंचा पाती वो जो खाई हो जो बड़ा गड़ा है वो उनको कोई नुकसान नहीं पहुंचाता लेकिन वो जब उसको पार कर लेते हैं फिर वो वापिस से मुड़ते हैं और उस ब्रीज को बनाना उस वहाँ पे एक ब्रीज बनाना वो शुरू कर देते हैं नेक्स लैन और में उसमें जो यातरा पे जाने वाला व्यक्ति होता है वह उस समय के साथ में वहाँ पे था तो वह यह बोलता है कि तुम यहाँ पे अपनी ताकत अपनी जो उड़ जा है उसको नस्ट कर रहे हो यह जो तुम बना रहे हो इसको बना कर तुम अपनी ताकत को वेस्ट कर रहे हो तुमारी जो यातरा है वो इस दिन के साथ में खतम हो जाएगी और तुम दुबारा इस रास्ते पर तुमको कभी आना नहीं है क्योंकि तुम तो यह पार कर चुके हो क्योंकि यहां पर बताया है कि तुम इस जो कॉजम है यह जो गड़ा है गहरा यह खाई है इसको तुम तो पार कर चुके हो वाई बेल्ड यू दब्रीज एड़ एड़ इवन टाइड तुम क्यों यहां पर जो है ब्रीज को बना रहे हो तो वो अपने सिर को उठाते हैं वो जो ओल्ड मेन है अपने चेहरे को उपर उठाते हैं और उसको जवाब देते हैं उस पिलग्रिम जो फॉलवर था उसको वो बोलते हैं अच्छा फ्रेंड फिर वो बताते हैं दपात आया है हो कम ही सेड जिस रास्ते पर मैं आया हूं जिस रास्ते पर मैं चला नेक्स लाइन में बता हैं देयर फॉल आफ्टर मी टूड़े मुझे उस किसी ने फॉलो किया वहां पर मेरे पीछे-पीछे कोई आया है एक यूध हैं वो एक यूवा है और शायद वो भी इसी रास्ते से आये कि वो उनके पीछे-पीछे आ रहा है तो वो भी शायद इसी रास्ते से आये नेक्स लाइन दक दक दकॉसम डट हैस बीन नॉट तो मी ड़ेट फेयर है यूद में अपीट फुल बी तो बुजूर्ग व्यक्ति उसको जवाब दे रहे हैं कि जिस खाई ने जिस बड़े गड़े ने मुझको कोई नुकसान नहीं पहुचाया है लेकिन यह जो वो जो यूवा है तो देट फेयर हेड यहाँ पे उस यूवा के बारे में बताया कि उनके जो बाल है उस यूवा के वो अभी काले ही है पूर कि फेयर हेड यूथ में एपिटफुल यह जो फेयर हेड यूथ हैं वो उसको नुकसान हो सकता है तो यहाँ पर बता रहे हैं कि उसको भी इसी रास्ते से यहाँ पर गुजरना पड़ेगा और इसलिए तो फ्रेंड लास्ट की जो टू लाइन्स में बताया है है ही टू मस्क्रास इन दे ट्विल लाइट डिम उसको भी इसी मध्यम रोष्णी में इसी जो शाम की जो बिल्कुल कम रोष्णी डिम लाइट उसी में इसको भी यहाँ से गुजरना होगा और वो उसके लिए नुकसान वाला हो सकता है इसी लिए मेरे मित्र में उसके लिए यह ब्रीज बना रहा हूँ इस इस पोयम यह कविता थी फ्रेंड्स जो की बहुती सुन्दर मेसेज हमें दे रही है फ्रेंड्स यह राइटर है जिन्होंने इस पोयम को लिखा है मित्रों अगर पोयम अच्छी लगे तो प्लीज लाइक कीजिये सब्सक्राइब मैं चैनल तो यू कन गेट मैं अपकमिंग वीडियो थैंक यू थैंक यू थैंक यू वेरी मच फर वाचिंग थैंक यू